अस्सलाम वालेकुम। Class 12th, ये video है urdu elective के लिए, जिन बच्चों के पास Class 12th में urdu elective है। इसमें इस video में मैं आपको mcqs करवाऊंगी chapters के, जो ज़रूरी ज़रूरी chapters हैं जो आपके term 1 में आने वाले हैं। तो आपकी किताबों के नाम हैं, आपके पास तीन किताबें होंगी urdu elective में, तीन किताबें होंगी आपके पास, gulistane adab, ख़याबान urdu और तारीख़ अदब urdu। इसका पहला chapter तारीख़ अदब urdu में से हमको करना है term 1 में। इस क्लास में मैं आपको करवाने जा रही हूँ gulistane adab का जो पहला जो लेसन है जो आपके term 1 में आने वाला है, Khoji Ek mutala। इस video में इससे मुतालिक आप आपसे मैंने सवाल पूछे हैं और इसका मैं आंसर भी दूंगी इसी video के अंदर, लेकिन मैं इस चारों के ऊपर मैं बनाऊंगी mcqs, तो इस चैनल के साथ बने रहिएगा। और जितने भी इसमें मैं mcqs कराऊंगी वो सारे के सारे अहम हैं, कोई भी फालतू का सवाल नहीं है इसमें, जो आने वाले हैं आ सकते हैं एग्ज़ाम में वही मैं करवाऊंगी। ज़्यादा सवाल नहीं होंगे, लेकिन जो ज़रूरी होंगे वही होंगे इसमें। तो पहला सवाल है, Khoji Ek mutala का सिन्फ़ क्या है? तो सिन्फ़ से रिलेटेड बहुत सवाल आते हैं, बहुत पूछा जाता है, इसलिए आपका सिन्फ़ के बारे में पता होना ज़रूरी है। इसमें जितने भी हैं उन सब का सिन्फ़ आपको पता होना ज़रूरी है कि वो किस सिन्फ़ में लिखा गया है। सिन्फ़ कहते हैं टाइप को, जैसे अफसाना, नॉवेल, दास्तान, खाका, मजमून, ये सब क्या है, सिन्फ़ है ये अदब की। तो Khoji Ek mutala का सिन्फ़ क्या है? तो इसका सिन्फ़ होगा ए तवील दास्तान, बी तनकीदी मजमून, सी मजमून, डी अफसाना। अब आपने बताना है कि इसमें से कौन सा सिन्फ़ है। इसका आंसर मैं इस video के एंड में दूंगी। पहले मैं सारे आपके सामने mcqs रखूंगी ताकि आप अपने आंसर लगा सकें। सवाल नंबर 2, Khoji Ek mutala के मुसन्निफ़ कौन हैं? A ehtesham hussain, B Surendra Prakash, C Qurratulain Hyder, D Ramlal. सवाल नंबर 3, खोजी के किरदार से किस माशरत की अक्कासी झलकती है? यानी उनके किरदार से हमें किस मुआशरे का इल्म होता है, किस समाज के बारे में बताया गया है इनके किरदार के ज़रिए। ए दिल्ली की ज़वाल पज़ीर माशरत, माशरत कहते हैं समाज को। बी लखनऊ की तरक्की पज़ीर माशरत, सी ज़वाल पज़ीर लखनऊ माशरत, या डी इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर 4, Khoji Ek mutala में किन दो किरदारों का जिक्र है? ए खोजी और आज़ाद, बी खोजी और सरशार, सी खोजी और मुसन्निफ़, डी खोजी और बटेर। सवाल नंबर 5, खोजी को कौन सी चीज़ें पसंद हैं? ए अफ्यून और ज़ाफ़रान, बी गन्ना और कबाब, सी कबाब और अफ्यून, डी अफ्यून और गन्ना।
सवाल नंबर आठ, एक के बगैर दूसरा अधूरा रह जाएगा, ये जुमला मुसन्निफ़ ने किसके लिए कहा है? ए सरशार और आज़ाद, बी खोजी और आज़ाद, सी आज़ाद और मुसन्निफ़, डी सरशार और खोजी। सवाल नंबर नौ, खोजी की उम्र क्या है? ए साठ साल, बी सत्तर साल, सी पचास साल, डी पैंसठ साल। सवाल नंबर दस, फ़साना आज़ाद की दिलकशी को गहन लग जाएगा, इसका क्या मतलब है? ए आज़ाद का किरदार ना, अगर इसमें मतलब फ़साना आज़ाद में अगर आज़ाद का किरदार नहीं होगा तो गहन लग जाएगा, या फिर बी खोजी और आज़ाद ना हो, या जहाँ खोजी ना हो यानी जहाँ खोजी का किरदार ना हो, या डी इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर ग्यारह, खोजी के किरदार को किसने जन्म दिया, यानी इसके तख्लीक कार कौन है, इसके इसके किरदार को बनाने वाला कौन है? A Mohammad Hussain Azad, B Ratan Nath Sarshar, C Pandit Brijmohan Chakbast, D Ehtesham Hussain. अब मैं इसके आपको आंसर बताऊंगी, आपने अपने आंसर लगा लिए होंगे, मिला लीजिएगा, देखते हैं आपके कितने आंसर सही होते हैं इसमें से। तो Khoji Ek mutala का सिन्फ है तनकीदी मजमून। ये एक तनकीदी मजमून है जिसको एहतेशाम हुसैन ने लिखा है। Khoji Ek mutala के मुसन्निफ़ है एहतेशाम हुसैन। खोजी के किरदार से किस माशरत की अक्कासी झलकती है? तो इसमें लखनऊ की ज़वाल पज़ीर माशरत को दिखाया गया है, यानी लखनऊ की उजड़ती हुई माशरत को दिखाया गया है इसके किरदार के ज़रिए, खोजी के किरदार के ज़रिए। सवाल नंबर चार, Khoji Ek mutala में किन दो किरदारों का जिक्र है? तो इसमें खोजी और आज़ाद का जिक्र है। खोजी को कौन सी चीज़ें पसंद है? तो खोजी को अफ्यून और गन्ना पसंद है। सवाल नंबर आठ, एक के बगैर दूसरा अधूरा रह जाएगा, ये जुमला मुसन्निफ़ ने खोजी और आज़-, और आज़ाद के लिए बात कही है। सवाल नंबर नौ, खोजी की उम्र क्या है? तो इस chapter के मुताबिक खोजी की उम्र साठ साल बताई गई है। सवाल नंबर दस, फ़साना आज़ाद की दिलकशी को गहन लग जाएगा अगर इसमें जहाँ पर खोजी का किरदार नहीं होगा, यानी अगर इसके फ़साना आज़ाद नावल में से खोजी के किरदार को हटा लिया जाए तो इसमें कोई दिलकशी बाकी नहीं रहेगी। सवाल नंबर ग्यारह, खोजी के किरदार को किसने जन्म दिया? तो खोजी के किरदार को रतननाथ सरशार ने जन्म दिया। ये रतननाथ सरशार की किताब फ़साना आज़ाद का एक किरदार है खोजी। तो यहाँ तक हमारे ये mcqs थे Khoji Ek mutala में से। और बस अब मैं जो दूसरा लाऊंगी वो होगा Photographer, जिसके राइटर है कुर्रतुल ऐन हैदर। इसके ऊपर मैं लेकर आऊँगी दूसरा video. और ये जितने भी मैंने mcqs करवाए वो बहुत ही अहम है, लेकिन सबसे पहले आप इस chapter को अच्छे से पढ़ लीजिएगा और इसके बाद ये mcqs कर लीजिए, आपकी पहला chapter आपका मुकम्मल है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट chapter में Photographer। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, शुक्रिया।